Hey everyone, welcome to Magnet Brains. This is Saloni Pandey. तो जैसा कि आपने स्टोरी में देखा ही होगा, और अगर आपने स्टोरी में नहीं भी देखा है तो मैं आपको बता दूं कि मैं आपके लिए लेके आती हूं एक सरप्राइज बॉक्स। उस बॉक्स में होते हैं कुछ ऐसे टर्म्स, कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स जो आपके Sociology में मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, और ना केवल Sociology में बल्कि हर एक सब्जेक्ट में ये टर्म्स आपको यूज होते हैं। ना केवल आपकी इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटी में बल्कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए भी ये टर्म्स, ये कॉन्सेप्ट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। आप इन्हें अपनी डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। तो वैसे ही आज के सरप्राइज बॉक्स में से मेरे लिए, आपके लिए मैं कौन सा टर्म लेके आई हूं, सो वो है कास्ट। यानी कि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं what is caste. अब जब भी कास्ट आपके सामने टर्म आता है या ये वर्ड जो भी कोई यूज करता है तो क्या चीजें आती हैं, कास्ट क्या होती है, या फिर इन हिंदी इसे हम जाति कहते हैं, तो जाति क्या होती है। ठीक है, अक्सर हम कहते हैं कि हम इस जाति से हैं, हमारी ये कास्ट है, हम ब्राह्मण हैं, हम क्षत्रिय हैं, या फिर कोई कहता है ये नीची जाति के हैं, कोई कहता है हम ऊंची जाति के हैं, और this caste we belong to. तो ये कास्ट क्या होती है, ये जाति क्या होती है, ये आज सारा कुछ डिटेल में अपन डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो यानी कि detail discussion and analyse of your topic what is caste. So ready हैं आप सभी, एंड I hope कि आप सभी बहुत ही एक्साइटेड भी होंगे। Okay, so let us begin. So what is caste? Caste refers to inequalities. Caste का मतलब क्या होता है? इनइक्वालिटीज, असमानताएं। ठीक है, कुछ प्रकार की असमानताएं हैं, उसका मतलब होता है जाति, यानी कि जो जाति या कास्ट होती है उसके अंदर असमानताएं या इनइक्वालिटीज होती हैं। अब कैसी होती हैं? In terms of social honour और प्रेस्टीज। आपके समाज में, हम सभी एक समाज में रहते हैं, ये आपके बिल्कुल ध्यान में रहना चाहिए, और सारी चीजें हम समाज को ध्यान में रखकर ही पढ़ेंगे। ठीक है, तो अब हम सभी समाज के अंदर रहते हैं, इस समाज में आपका कितना सम्मान है, कितना सत्कार है, आपकी क्या प्रतिष्ठा है, इन सभी के बेसिस पर कोई मतलब किसी की सम्मान, किसी की प्रतिष्ठा बहुत ज्यादा होती है, किसी का सम्मान बहुत कम होता है, किसी का बिल्कुल ऐसे मीडियम, ठीक है, इस टाइप से होता है। तो इस बेसिस पर कि आपका क्या सोशल ओनर है, क्या आपकी प्रेस्टीज है, उसके बेसिस पर, उसके आधार पर कुछ असमानताएं होती हैं जिसे हम कास्ट या जिसे हम जाति कहते हैं। Secondly, it refers to broad hierarchical institutional arrangement.
ये जो कास्ट का पूरा एक सिस्टम चल रहा है या ये जो कास्ट होती है, जो जाति होती है, ये एक हायरार्कियल इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट के अंदर होती है, यानी कि एक सीक्वेंस में इसको जो है इंस्टीट्यूट किया गया है या अरेंज किया गया है। इसको जो अरेंज किया गया है वो एक सीक्वेंस में या हायरार्की में किया गया है, श्रेणीबद्ध किया गया है, ठीक है। इसको यानी कि हमने डिस्टिंग्विश कर दिया है कि कौन सबसे टॉप पे आएगा, कौन उसके नीचे, कौन उसके नीचे और कौन सबसे नीचे आने वाला, यानी कि एक पूरा अरेंजमेंट है। तो ये जो कास्ट होती है, जो जाति होती है, वो भी हायरार्कियल इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट होती है। Then it is ascribed, it is ascribed यानी कि ये जो है आपके ऊपर एक तरीके से कहें तो थोपी जाती है, या फिर आप इसे एक्वायर नहीं करते हो कि आप ब्राह्मण जाति के होगे या जो है आप शूद्र जाति के होगे या आप किस जाति के होगे, आप जिस भी कास्ट के हो तो आप किस कास्ट के होगे ये आप डिसाइड नहीं करते हो, बल्कि ये आपको एस्क्राइब्ड होती है, ऑलरेडी आपको दी गई होती है। कैसे? By birth, occupation, rank, status, cultural notions of purity and pollution. आपके जन्म के आधार पर आपने जिस भी जाति के अंदर जन्म लिया होगा, आपके पेरेंट्स जिस भी जाति के होंगे, आप भी उसी जाति के रहोगे। ऑक्यूपेशन, आप क्या काम करते हो वो चीज भी आपकी जाति बताती है, ठीक है। आपकी क्या रैंक है, ये जो मैं हायरार्की की बात कर रही हूँ, इस हायरार्की में आपकी क्या रैंक है, आप टॉप पे आते हो, आप बॉटम पे आते हो, आप मिडिल में आते हो, उस रैंक के बेसिस पर भी आपको कास्ट प्रोवाइड या एस्क्राइब्ड की जाती है। आपका क्या स्टेटस है, आप कितने शुद्ध हो या आप कितने अशुद्ध हो, ये सभी के बेसिस पर आपकी जाति को डिटरमाइन किया जाता है। It is a form of social stratification. समाज के स्ट्रक्चर के अंदर, सोसाइटी का एक स्ट्रक्चर होता है जिस तरीके से सोसाइटी वर्क करती है, उस सोसाइटी के स्ट्रक्चर के अंदर कुछ इनइक्वालिटीज होती हैं, उसी का पार्ट होता है या उसी का फॉर्म होता है कास्ट। ये आप सोच रहे होंगे कि मैम बिल्कुल हमने जीरो से स्टार्ट नहीं किया, हम कहीं बीच से स्टार्ट कर रहे हैं। तो एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों कि जब भी हम समाज के अंदर कोई चीज पढ़ रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ समाज के बारे में हमें पता ही होता है। यहाँ से स्टार्ट करने का मेरा पर्पस ये था कि एक बार आपको समझ में आ जाए कि हम बात किस चीज की कर रहे हैं, उसके बाद हम जानेंगे कि ओरिजिन कहाँ से हुई कास्ट की। तो ये जो मैं आपको बता रही हूँ कि कास्ट क्या होती है, इन चार पॉइंट से आपको समझ में आया होगा कि सबसे पहले तो असमानता, जाति असमानता को दिखाती है। दूसरी तरफ कास्ट हायरार्की में होती है, इसमें कोई टॉप पे होता है, कोई बॉटम पे होता है, कोई मिडिल में होता है।
ये हमें दी जाती है, हमने खुद इसे एक्वायर नहीं किया है, बल्कि ये एस्क्राइब्ड है। ये सोशल स्ट्रैटिफिकेशन का एक फॉर्म है। सोशल स्ट्रैटिफिकेशन यानी कि सोसाइटी के अंदर जो स्ट्रक्चर है, जो ग्रुप्स हैं, जिस तरीके से सोसाइटी फंक्शन करती है, वर्क करती है, उस स्ट्रक्चर में कुछ असमानताएं हैं और उसी का एक फॉर्म या एक पार्ट है कास्ट। तो I hope आपको एक इंट्रोडक्शन, एक जो है थोड़ा सा मतलब प्रस्तावना जो है मिल गई होगी कि कास्ट क्या होता है या कास्ट क्या होती है। अब हम इस कास्ट को, इस टर्म को डिटेल में समझते हैं कि ये कास्ट जो है ये कहाँ से आई, कैसे इसका ओरिजिन हुआ और आज जितनी भी प्रकार के जो भी हम जाति प्रथा और ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं ये सभी क्या होती हैं। ओके, सबसे पहले हम जानते हैं ओरिजिन ऑफ कास्ट। कास्ट का ओरिजिन कहाँ से हुआ, कास्ट कहाँ से शुरुआत हुई। अगर टर्म की बात करें, कास्ट जो टर्म है अगर आप उसकी बात करो तो the word caste derives from Portuguese word casta. Portuguese में एक वर्ड यूज किया जाता था कास्टा, ठीक है, मीनिंग स्पेशीज, रेस और काइंड। किसी एक पर्टिकुलर स्पेशीज को, किसी एक जो है क्लेन को, ट्राइब को रिप्रेजेंट करने के लिए इस टर्म का यूज किया जाता था कास्टा। और इसी वर्ड से निकल के, इसी वर्ड से निकल के कास्ट बना, ठीक है। तो कास्ट टर्म कैसे बना ये आपको पता चल गया होगा। Now social inequality exist throughout the world. अब देखो, समाज में जो असमानताएं हैं वो पूरे वर्ल्ड में है। ऐसा कहीं भी नहीं है कि पूरा समाज या कोई एक समाज ऐसा नहीं है जहां पर किसी भी प्रकार की असमानता नहीं होगी। असमानताएं या इनइक्वालिटीज हर एक सोसाइटी के अंदर होती हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो। अगर हम जाति को एक बार के लिए छोड़ भी दें तो हर प्रकार की असमानताएं होती हैं। कोई बड़ा होता है, कोई छोटा होता है, कोई बुजुर्ग होता है, कोई यंग होता है, कोई मतलब देखिए मेल और फीमेल, ये भी तो एक तरीके की असमानता है। असमानता मतलब डिफरेंस है, दोनों के बीच में डिफरेंस है। उसके बाद में कोई बहुत रिच है, कोई बहुत पुअर है, यानी कि असमानताएं जो होती हैं, इनइक्वालिटीज जो होती हैं, वो हर एक सोसाइटी के अंदर होती हैं। But but perhaps nowhere has inequality been as elaborately constructed as in the Indian constitution of caste. लेकिन शायद पूरे वर्ल्ड में ऐसी कोई इनइक्वालिटी कहीं भी नहीं है जो कि इंडियन इंस्टीट्यूशन ऑफ कास्ट जैसी हो, ठीक है। यानी कि हर एक सोसाइटी में इनइक्वालिटीज होती हैं, लेकिन जो इंडिया का कास्ट सिस्टम है, भारत की जो जाति प्रथा है, वैसा एक सिस्टम, वैसा एक इंस्टीट्यूशन पूरे वर्ल्ड में कहीं भी देखने को हमें नहीं मिलता है।
The traditional hierarchical ordering of caste was based on the distinction between purity and pollution. अब बात करते हैं कि ये Caste System जहां से शुरू हुआ। तो जब ये Caste System शुरू हुआ था, ठीक है, जब ये Caste System शुरू हुआ था तो किस चीज पर बेस्ड था ये? प्योरिटी एंड पॉल्यूशन पर। आप कितने पवित्र हो, आप कितने स्वच्छ हो, कितने मतलब आप प्योर हो। और एक जो इम्प्योर हैं, जो डर्टी प्रोफेशंस में हैं, अच्छा काम नहीं करते हैं, उनकी समाज में कोई प्राण प्रतिष्ठा नहीं है, इन सभी बेसिस पर, इन सभी बेसिस के ऊपर Caste System स्टार्ट हुआ था। While the manifestation of order has changed to a large extent in recent times, the system itself has not changed much. अब हम जो है ये चीज़ सोच रहे हैं, हम ये चीज़ चाह रहे हैं कि ये जाति प्रथा जो शुरू हुई, जिसको अभी हमने स्टार्ट करा है, ये बदले, हम ये चीज़ चाहते हैं। लेकिन, लेकिन ये एक जो स्ट्रक्चर है, ये पूरी तरीके से, ये जो एक सिस्टम है, ये नहीं बदला है और ना ही बदल पा रहा है। तो ऐसे क्या वो कारण थे या ऐसी वो कौन सी चीज़ें थी जिसके थ्रू ये Caste System इवॉल्व अप हुआ, क्या इसकी लाइफ हिस्ट्री थी, कैसे ये सारा कुछ ओरिजिन हुआ, ये अपन समझते हैं। ठीक है, तो कास्ट क्या होता है, एक जनरल इंट्रोडक्शन आपको मिल गया। कास्ट कहाँ से शुरू किया, किस वर्ड से स्टार्ट हुआ, ये आपको पता चल गया। और हर एक समाज के अंदर इनइक्वालिटीज होती हैं, ये भी आपको पता चल गया। अब ये Caste System india के जैसा लेकिन जो है वो कहीं भी नहीं है। तो ये इंडिया का Caste System कैसा है, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, ये सारा कुछ अपन देखते हैं। ओरिजिन, अगर आप Caste System in India की ओरिजिन देखो तो इसमें पांच थ्योरी हैं, इसमें फाइव थ्योरीज हैं जिसके अंदर आप Caste System को समझ सकते हो। एक है traditional theory. Traditional theory divine origin की बात करती है। Racial theory चतुर्वर्ण सिस्टम की बात करती है, ठीक है। Political theory ब्राह्मणिकल डोमिनेशन की बात करती है। Occupational theory प्रोफेशन की बात करती है और evolution theory long process of evolution की बात करती है। अब आप कहेंगे मैम आपने तो सिर्फ टर्म्स जो यहाँ पर लिखा है उनको रीड कर दिया। अब हम एक एक करके इन थ्योरीज को डील करते हैं कि ये थ्योरीज हमें क्या बताना चाहती हैं और इनके थ्रू Caste System कैसे इवॉल्व अप हुआ। सबसे पहले देखते हैं ट्रेडिशनल थ्योरी को, ठीक है। ट्रेडिशनल थ्योरी या जो चीज बहुत पुरातन है, ठीक है, एक पुरातन थ्योरी, एक बहुत पहले के ज़माने की और जो मतलब शुरू से चली आ रही है थ्योरी, वो क्या है उसे समझते हैं। So it says caste system is an extension of varna system where the four varnas originated from the body of Brahma.
ट्रेडिशनल थ्योरी ये चीज कहती है कि ये जो Caste System है, ये जो जाति का एक प्रथा हम देख रहे हैं, ये जो Caste System है ये वर्ण सिस्टम से ही निकल के आई है। ये जो Caste System है ये वर्ण सिस्टम से ही निकल के आया है, जहां पर, जहां पर ये जो चारों वर्ण हैं ये ब्रह्मा की बॉडी से निकले हैं, ये ब्रह्मा की बॉडी से निकले हैं। अब वर्ण क्या होते हैं, देखो वर्ण क्या होते थे जनरली पहले के ज़माने की अगर हम बात करें, बिल्कुल बहुत पुराने टाइम में हम चले जाएं जब सोसाइटी स्टार्ट हुई थी, तो जो भी जो वर्क करता था, ठीक है, जो भी जो वर्क करता था और उसका जो वर्ण होता था, अगर संस्कृत में आप वर्ण का मतलब देखो तो संस्कृत में वर्ण का मतलब होता है रंग, ठीक है, या कलर। आपका जो कलर होता था और आप जो काम करते थे उसके बेसिस पर, उसके बेसिस पर आपकी क्या कास्ट होगी ये डिफाइन किया जाता था। और अगर हम बिल्कुल स्टार्टिंग की बात कर रहे हैं तो कास्ट जैसा तो कोई वर्ड ही यूज नहीं होता था। ये जो कास्ट वर्ड है ये कहीं भी यूज नहीं होता था पहले के टाइम में, कहीं इसका यूज नहीं था। वर्ण सिस्टम यूज करते थे, यानी कि वर्ण को लेके जो भी आपका वर्ण होगा तो वो आपकी जाति को बताता था या वो आपका काम होता था। अब ये क्या थी, ये थ्योरी क्या थी, इसमें ये कहा जाता था कि जो ब्रह्मा है, जो गॉड हैं, ब्रह्मा है, उनकी बॉडी से, उनकी बॉडी से चार वर्ण निकल कर आए हैं, ठीक है, या मैं अब जाति ही यूज करते हैं, वर्ण यूज नहीं करते हैं, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, जाति ही टर्म को यूज करते हैं। लेकिन एक चीज याद रखिए, ट्रेडिशनल थ्योरी में जाति शब्द कहीं भी यूज नहीं हुआ था। तो क्या कहा जाता था कि जो ब्रह्मा की बॉडी है, उनकी बॉडी से ये चार, चार जो कास्ट हैं ये इवॉल्व हुई, ये निकल के आई। तो जो चार कास्ट कौन सी थी, एक होते थे ब्राह्मण, एक होते थे क्षत्रिय, एक होते थे वैश्य और एक होते थे शूद्र, ठीक है। ब्रह्मा की बॉडी से ये चार निकल के आए हैं। जो ब्रह्मा का हेड था, ठीक है, जो ब्रह्मा का सर था, उससे ब्राह्मण निकले, ठीक है, उससे ब्राह्मण निकले, क्योंकि वो उनके सर से निकले तो वो सबसे टॉप पर आएंगे, वो उनके सर से निकले इसलिए वो सबसे टॉप पर आएंगे। उनका काम क्या होगा, टीचर्स एंड इंटेलेक्चुअल्स, वो आपको ज्ञान देंगे, वो आपको नॉलेज प्रोवाइड करेंगे। ये इंटेलेक्चुअल्स होंगे, सारे सार्वभौमिक ज्ञान इनके पास में, यूनिवर्सल नॉलेज इनके पास में होगा। ये होंगे प्रीस्ट होंगे, टीचर्स होंगे, इंटेलेक्चुअल्स होंगे, और इन्हें इन ऑल, इन सभी को ब्राह्मण जाति के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। सेकेंडली जो होते थे वो थे क्षत्रिय।
जो क्षत्रिय थे वो ब्रह्मा के शोल्डर्स से निकले थे, ठीक है। जो क्षत्रिय थे वो ब्रह्मा के शोल्डर्स से निकले थे और क्योंकि उनके वो शोल्डर्स से निकले थे और जो हमारे शोल्डर्स होते हैं वो पावर को, स्ट्रेंथ को बताते हैं, तो ये जो होते थे ये थे वॉरियर्स या रूलर्स, ठीक है। जो युद्ध लड़ते थे, जो देश को बचाते थे और रूल करते थे, वो थे क्षत्रिय, ठीक है। अब वो हेड के नीचे, हमारे जो आर्म्स होते हैं वो हमारे हेड के नीचे होते हैं, तो वो सेकंड कैटेगरी में आएंगे, वो मतलब हायरार्की में उनकी जो है सेकंड पोजीशन होगी। लेकिन ब्राह्मण सबसे टॉप पे होंगे, सेकेंडली होंगे क्षत्रिय जो कि होंगे वॉरियर्स या रूलर्स। थर्ड, थर्ड कैटेगरी जो थी वो थी वैश्य। वैश्य कौन होते थे? जो कि ब्रह्मा के थाइज से निकले हैं, जो कि ब्रह्मा के थाइज से निकले हैं और इनका काम होता था ट्रेडर्स। ये जो है बिजनेस करते थे, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज करते थे, प्रोडक्शन करते थे, डिस्ट्रीब्यूशन करते थे, इन शॉर्ट ट्रेडिंग करते थे। तो ये जितने भी ट्रेडर्स होते थे ये सभी वैश्य के अंदर आते थे। जो भी लोग ये काम करते थे वो वैश्य कास्ट के अंदर आते थे और वो इस हायरार्की में थर्ड पोजीशन होल्ड करते हैं। इसके इन तीनों के अलावा, इन तीनों के अलावा जितने भी लोग बचते हैं, जो लोग लोगों को सर्व करते हैं, जो कि सर्वेंट्स हैं, जो नौकर हैं, आपके घरों में काम करते हैं या बाहर काम करते हैं, लोगों की सेवा करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं, वो सभी शूद्र होंगे जो सर्व करेंगे पीपल को। जो सर्वेंट का काम करते थे, सर्व करते थे लोगों को, वो होंगे शूद्र। और ये ब्रह्मा के फीट से निकले हैं, इसीलिए ये सबसे जो है नीचे होंगे। और एक जो चीज चलती थी, इनको नीचे रखने का कारण ये था, इनको नीचे रखने का कारण ये बिल्कुल भी नहीं था कि क्योंकि ये उनके पैरों से निकले हैं तो इसीलिए ये इम्प्योर हैं, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये जस्ट इसलिए थी कि हम जब खड़े होते हैं, ओके, जब हम स्ट्रेटली खड़े होते हैं या हम चलते भी हैं तो हम किस पे चलते हैं? अपने पैरों पे चलते हैं, हम अपने फीट्स पे चलते हैं। अगर हमारे फीट्स नहीं होंगे तो हम चल नहीं पाएंगे। वैसे ही इनकी इम्पोर्टेंस इतनी ही ज़्यादा थी कि अगर हमको आगे बढ़ना है, हमें अपना दूसरा काम करना है, हम अपना काम अपने मेन वर्क में लगा सकें, तो हमें इनकी ज़रूरत है, हमें इन शूद्र लोगों की, इन शूद्र पीपल की ज़रूरत है जो कि हमार, हमें सर्व करें, ताकि हम अपना बाकी का टाइम जो है रूलिंग में, ट्रेडिंग में या अपनी टीचिंग एक्टिविटीज़ में लगा सकें, ठीक है। तो ये एक ट्रेडिशनल थ्योरी कहती थी कि जो ब्रह्मा थे उनकी बॉडी से ये चार वर्ण निकले थे और जो भी जो वर्क करता था, जैसे जो भी हो, जो भी, ऐसा नहीं था कि राजा का बेटा राजा ही बनेगा, ठीक है, अगर राजा का बेटा टीचिंग का काम करता था तो वो ब्राह्मण हो जाता था। अब जस्ट सपोज राजा का बेटा जो ब्राह्मण है उसका बेटा जो हो वो सर्व करता हो लोगों को तो वो शूद्र हो जाएगा। यानी कि आपके बर्थ से डिटरमाइन नहीं किया जाता था कि आपकी क्या जाति होगी, आपके वर्ण से, आपके काम से, आपके जो है इस चीज से डिटरमाइन किया जाता था कि आप किस कास्ट से बिलोंग करोगे, आप किस जाति के होगे। जो भी टीचिंग करते थे वो ब्राह्मण थे, जो भी रूल करते थे वो क्षत्रिय थे, युद्ध लड़ते थे वो क्षत्रिय थे, जो ट्रेडिंग करते थे, बिजनेस करते थे वो ट्रेडर्स थे, एंड जो लोगों को सर्व करते थे वो शूद्र थे। Proponents of this theory were Rigveda and Manusmriti. Rigveda के अंदर और मनुस्मृति के अंदर आपको ये चार वर्णों का जो है वर्णन मिलेगा, यानी कि वहां पर इनको एक्सप्लेन किया गया है कि ये वर्ण क्या थे और ब्रह्मा वाली जो थ्योरी है वो क्या है कास्ट को लेके, ये यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। ओके, सो ट्रेडिशनल थ्योरी क्या कहती थी कि Caste System जो है, जो आज के समय में जाति प्रथा आपको देखने को मिल रही है, ये इस वर्ण सिस्टम का ही एक्सटेंशन है। जो ये वर्ण सिस्टम पहले चलता था, अब इसी को और एक्सटेंड करके और ब्रॉड वे में हम जाति प्रथा या Caste System लेके आ गए हैं। ओके, ये कौन कहता है? ये कहता है ट्रेडिशनल थ्योरी कास्ट के बारे में। अब बाकी दूसरी थ्योरी हमारी क्या है? सेकेंड थ्योरी है racial theory. The Sanskrit word for caste is varna which means colour. ठीक है, रेशियल थ्योरी क्या कहती है? रेशियल का मतलब देखिए, रेस यानी कि हम किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप को जो है बिलोंग बात कर रहे हैं, हम किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप की बात कर रहे हैं और उस ग्रुप को हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं उसके फिजिकल फीचर्स के ऊपर। रेस क्या है ये अपन अलग से डिस्कस करेंगे, लेकिन रेस का मतलब क्या होता है, हम किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी, किसी एक ग्रुप की बात कर रहे हैं, उसके फिजिकल फीचर्स से हम उस ग्रुप को जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वो रेशियल थ्योरी क्या कह रही है, सबसे पहले तो देखो जो वर्ण होता है, जो संस्कृत वर्ड है कास्ट के लिए, जो हम संस्कृत वर्ड जाति के लिए जो हम वर्ण सॉरी संस्कृत वर्ड यूज करते हैं वो होता है वर्ण। और वर्ण का मतलब क्या होता है? कलर। आपका क्या रंग है, आप किस कलर के हो, वो आपकी जो है वो चीज बताता है वर्ण। वर्ण का मतलब होता है colour. Rigvedic literature differentiate between Aryans and non-Aryans on the basis of complexion, speech, religious practices and physical features. अब थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं, थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं। आपको पता होगा कि आर्यंस जो है इंडिया में इन्वेट करते हैं, ठीक है, आर्यंस इंडिया में आ जाते हैं। आर्यंस कहाँ से आए इसको लेके बहुत सारी थ्योरीज हैं, हमने हिस्ट्री में पढ़ा हुआ है। लेकिन अब आर्यंस आते हैं, ये एक मैं यहाँ पर जो है रफ मैप बना देती हूँ इंडिया का।
ये जस्ट ऐसी मान लीजिएगा कि यही मैप है अभी तो इंडिया का, ओके। जस्ट सपोज ये इंडिया का मैप है, जस्ट सपोज, ओके। अब हमको पता है कि आर्यंस आते हैं, आर्यंस इंडिया में आते हैं। हिस्ट्री की बात, थोड़ा सा हिस्ट्री में चले जाते हैं। आर्यंस इंडिया में आते हैं, वो इंडिया को इन्वेड करते हैं, ठीक है। और जो लोग यहाँ पर रह रहे होते हैं, जो लोग नॉर्थ में रह रहे होते हैं, वो इन सभी को नीचे भेज देते हैं। मतलब वो क्या करते हैं, वो इनकी जगह हड़प लेते हैं और ये जो लोग यहाँ पर रह रहे थे उनको नीचे कर देते हैं और इधर ही मान लेते हैं ना, ये वाला छोड़ देते हैं, लो पूरा मैप ही चला गया, ठीक है। जस्ट सपोज ये इंडिया है, यहाँ आर्यंस आ गए, इन्होंने क्या किया, इन्वेड किया, तो जो लोग ऊपर रह रहे थे उनको नीचे भेज दिया, तो जो आर्यंस नहीं थे वो हो गए नॉन आर्यंस, ठीक है। हिस्ट्री में अपन ने ये वाली चीज पढ़ी है। तो जो आर्यंस थे और एक थे नॉन आर्यंस। नॉन आर्यंस जो इंडिया में ऑलरेडी रह रहे थे, लेकिन आर्यंस ने जब इन्वेड किया तो वो नीचे आ गए। तो जो आर्यंस थे वो, अगर आप उनके फिजिकल फीचर्स देखो तो वो कैसे थे, उनका कॉम्प्लेक्शन बड़ा ही ब्राइट था, वो लोग बड़े ही गोरे थे, और जो इंडिया के लोग थे उनका कॉम्प्लेक्शन डार्क था। उनकी जो स्पीच होती थी वो अपनी एक लैंग्वेज बोलते थे और जो थोड़ी क्लियर सी थी, हिंदी संस्कृत मिक्स होके बोलते थे। जो लेकिन जो इंडिया के पर्टिकुलर लोग थे वो संस्कृत वर्ड्स यूज करते हुए उनकी जो लैंग्वेज थी वो कुछ इस तरीके की थी। रिलीजियस प्रैक्टिसेस, फिजिकल फीचर्स, उनके अलग थोड़ी सी रिच जो रिचुअल्स थे, जो उनकी रिलीजन वगैरह थे, वो प्रैक्टिसेस थोड़ी सी डिफरेंस थी। तो इन बेसिस पर, इन बेसिस पर दो डिफरेंशिएशन हो गए, यानी कि जो पीपल थे वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो गए, एक हो गए आर्यंस, एक हो गए नॉन आर्यंस। और इनके बारे में हमको कहाँ जानने को मिलता है, ऋग्वेद में, ठीक है। ऋग्वेदिक लिटरेचर में हमको आर्यंस और नॉन आर्यंस के बारे में जानने को मिलता है। तो ये रेशियल थ्योरी क्या कहती है, ये रेशियल थ्योरी कहती है कि जब आर्यंस आए तो उनकी वजह से, उनकी वजह से जो पीपल थे उनको हमने डिफरेंशिएट कर दिया आर्यंस में और नॉन आर्यंस में, और कलर के बेसिस पर, कलर के बेसिस पर हमने उनको डिफरेंशिएट कर दिया, कॉम्प्लेक्शन, स्पीच, रिलीजन, उनके फिजिकल फीचर्स को देखते हुए हमने उनके बीच में डिस्टिंक्शन किया। और जनरली ये वाली प्रथा थी कि जो लोग गोरे होंगे क्योंकि वो सुंदर दिखते हैं और उनका कॉम्प्लेक्शन भी ब्राइट है, तो वो लोग रूल करेंगे या फिर शासन करेंगे और वो रूल्स बनाएंगे, पॉलिसीज बनाएंगे और प्लान्स बनाएंगे, ठीक है, वो लॉ बनाएंगे। और जो लोग नॉन आर्यंस थे, क्योंकि उनका कॉम्प्लेक्शन डार्क था और वो ज़्यादा इतने सुंदर नहीं दिखते थे, तो वो जो लोग हैं वो लोगों को सर्व करेंगे और वो दास वाला काम करेंगे, ठीक है, वो दास वाला काम करेंगे, वो लोगों को सर्व करेंगे। तो इनका जो रेशियल थ्योरी है वो ये कहती है कि ये जो Caste System है ये कुछ इस तरीके से इवॉल्व हुआ। ओके, आई होप आपको ये भी क्लियर होगा कि ट्रेडिशनल थ्योरी क्या थी और रेशियल थ्योरी क्या थी। नेक्स्ट थ्योरी क्या है अपनी, नेक्स्ट है पॉलिटिकल थ्योरी। अब पॉलिटिकल थ्योरी क्या कहती है Caste System को लेके? So accordingly the caste system is a clever device invented by Brahmans in order to place themselves on the highest ladder of social hierarchy. Political theory ये कहती है कि ये जो Caste System है इसको बहुत ही चालाकी के साथ में, बहुत ही चतुरता के साथ में जो ब्राह्मण थे उन्होंने इन्वेंट किया, उन्होंने इन्वेंट किया, उन्होंने इस Caste System को लेके आया। और उनके लाने का कारण क्या था कि वो समाज में ये जो एक श्रेणीबद्ध प्रथा चली आ रही है, जो एक हायरार्की है, सीक्वेंस है, उस सीक्वेंस में वो अपने आप को हमेशा टॉप पे रखना चाहते थे, इसीलिए, इसीलिए वो ये जाति प्रथा या Caste System लेके आते हैं। The Brahmins even added the concept of spiritual merit of the king through the priest or purohit in order to get the support of the ruler of the land. अब देखो, वो ये चीज बोल रहे हैं कि जो ब्राह्मण्स थे, ठीक है, जो ब्राह्मण्स थे हमेशा से उनको टॉप पे रखा गया था। अगर हम पहले की थ्योरीज देखें तो क्या माना जाता था कि वो ब्रह्मा के सर से निकले हैं, वो ज्ञान देते हैं, तो वो बहुत ही रिस्पेक्टेबल पोजीशन पर थे। अब ये प्रथा तो पहले चली आ रही थी, पर ये आज तक कैसे चली आ रही? क्योंकि ब्राह्मण हमेशा ये चाहते थे कि वो हमेशा टॉप पर रहें, सोशल हायरार्की में वो हमेशा टॉप पर रहें, उन्हें हमेशा पूजा जाए, हमेशा उनकी रिस्पेक्ट की जाए, इसीलिए उन्होंने इस जाति प्रथा को और आगे बढ़ाते गए। अगर आप मनुस्मृति पढ़ोगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि कैसे बहुत ज़्यादा एक रिजिड सिस्टम कास्ट का इवॉल्व होते गया, ठीक है, किस तरीके से ब्राह्मण्स ने अपनी मोनोपोली बनाना स्टार्ट किया, ठीक है। तो वो जैसे बहुत से, जैसे उनने एक डिवाइस क्या निकाला, उनने कॉन्सेप्ट क्या निकाला कि जब भी आप राजा बनोगे, ठीक है, जब भी कोई राजा बनेगा तो उससे जितने भी जो हैं धर्म कर्म के काम हैं उसके लिए पुरोहित की जरूरत पड़ेगी या किसकी, प्रीस्ट की जरूरत पड़ेगी, पंडित की जरूरत पड़ेगी, जो उसके लिए सारे जो है काम करवाएगा और तभी वो राजा बन पाएगा। क्योंकि जो राजा ये सारे जो रिचुअल्स हैं, इन सभी जो भी धार्मिक संस्कार होते हैं, जो भी अनुष्ठान होते हैं, उनको परफॉर्म करके जब राजा बनेगा तो वो हमेशा जीतेगा, हर एक युद्ध में उसकी विजय होगी और वो हमेशा मतलब रूल करता रहेगा। ये चीज किसने कही? ये चीज कही ब्राह्मणों ने। क्यों कहा कि जब राजा का हमको सपोर्ट भी मिलता रहेगा और हम रिस्पेक्टेबल भी रहेंगे। ऐसे ही बहुत से जो है डिवाइसेस उन्होंने इन्वेंट किए, बहुत से ऐसे मीन्स इन्वेंट किए जिसके थ्रू, जिसके थ्रू उन्होंने अपने आप को हमेशा टॉप पर रखा।
तो इस तरीके से ब्राह्मण ने अपनी डोमिनेशन, अपने आप को डोमिनेट किया सोसाइटी में। और जो आपने कन्फ्लिक्ट थ्योरी मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाई भी थी, तो वो लोग क्या कहते थे कि कन्फ्लिक्ट थ्योरी कि जो डोमिनेट करेगा सोसाइटी हमेशा उसके लिए वर्क करेगी। तो ब्राह्मण्स ने क्या किया, हमेशा डोमिनेट किया, अपनी डोमिनेशन बनाना स्टार्ट की, अपनी हेजेमनी बनाना स्टार्ट करी। और पॉलिटिकल थ्योरी यही चीज हमको दिखाती है कास्ट सिस्टम के अंदर। तो उनका कहना क्या है कि कास्ट सिस्टम आज भी कैसे चला रहा है, क्योंकि ब्राह्मण्स ये चीज हमेशा चाहते थे। आई होप ये वाला भी आपको क्लियर होगा। ओके, सो अपनी नेक्स्ट थ्योरी है ऑक्यूपेशनल थ्योरी। अब ऑक्यूपेशन क्या होती है, आप जो भी काम करते हो वो आपकी ऑक्यूपेशन को दिखाती है। तो ऑक्यूपेशन थ्योरी क्या कहती है, accordingly those professions which were regarded as respectable and better made the person who performed them superior to those who were engaged in dirty professions. अब देखो, ये थ्योरी ये कहती है कि जो भी लोग, जो भी लोग उन प्रोफेशंस में थे या वो वाला वर्क करते थे जो कि बहुत ही रिस्पेक्टेबल हुआ करता था और जो कि बहुत ही मतलब उसको अच्छा माना जाता था कि ये वाला काम अच्छा है, तो वो कास्ट सिस्टम में टॉप पर हो जाते थे, हायरार्की में टॉप पर हो जाते थे। और जो लोग डर्टी प्रोफेशंस में होते थे, ऐसा माना जाता था कि जो लोग डर्टी प्रोफेशंस में हैं, अच्छा काम नहीं करते हैं, गलत गलत काम इन द सेंस ऐसा नहीं है कि वो चोरी चकारी करते हैं, लेकिन जैसे वो मैनुअल स्केवेंजर्स हैं, ठीक है, जो मैनुअल स्केवेंजर्स होते हैं, जो कि टॉयलेट्स वगैरह को साफ करते हैं, जो कि जो आपके यहाँ पर जब जब भी जैसे सेप्टिक टैंक है वो भर गया है तो उसको साफ करने के लिए जो लोग काम करते हैं उन लोगों को डर्टी प्रोफेशंस में माना जाता था और जाति में उनको सबसे बॉटम पे रखा जाता था, ठीक है, जाति के अंदर उन्हें सबसे बॉटम पे रखा जाता था जो अच्छा काम करते थे, जैसे कि कोई ज्ञान दे रहा है, कोई लड़ाई मतलब हमारे लिए लड़ रहा है, कोई रूलर है, कोई शासन कर रहा है, या फिर कोई जो है ट्रेडिंग वाले वर्क में, तो ये सभी जो है टॉप पोजीशंस पर हो जाते थे। और जो सर्विंग का काम करते थे वो जो गल, मतलब अच्छा वर्क नहीं था उनका, अच्छे प्रोफेशन में नहीं थे, वो डाउन पे आ जाते थे, वो हायरार्की में सबसे बॉटम पर हो जाते थे। तो प्रोफेशन के बेसिस पर भी या आपकी ऑक्यूपेशन के बेसिस पर भी कास्ट को डिफाइन किया जाता था। नाउ विथ फंक्शनल डिफरेंशिएशन। अब फंक्शनल डिफरेंशिएशन यानी कि बहुत सारे फंक्शन। देखो पहले के समय में क्या होता था, प्रीस्ट होते थे, पुरोहित होते थे जो कि आपको जो है नॉलेज प्रोवाइड करते थे, आपको ज्ञान दिया करते थे। रूलर्स होते थे जो हमारे ऊपर शासन कर रहे होते थे। फिर जो प्रजा होती थी तो प्रजा में कुछ लोग होते थे जो ट्रेडिंग का वर्क करते थे, जैसे मुनीम हुआ करते थे, ये लोग ये सभी काय में आ जाते थे, ये वैश्य में आ जाते थे। और जो लोग सर्व करते थे वो सभी जो है शूद्र कैटेगरी में आ जाते थे। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे कि अपन ने पढ़ा है कि मॉडर्न सोसाइटी आ जाती है, ठीक है, धीरे धीरे हम मॉडर्न सोसाइटी में आ गए, वर्क डिवीजन भी हो गया, और क्या हो गया, डिवीजन ऑफ लेबर भी हो गया, यानी कि हमारे काम करने के तरीके बदल गए, हमारा काम भी बदल गया, काम करने के तरीके भी बदल गए, पूरी की पूरी सोसाइटी भी मॉडर्नाइज हो गई। अब हम थोड़े से जो है पढ़े लिखे एजुकेटेड भी होने लगे थे। तो जैसे जैसे समाज आगे बढ़ता गया वैसे वैसे लोगों के काम भी डिवाइड होते गए। पहले जो सिर्फ चार काम हुए थे, अब वो चार काम नहीं रह गए, अब वो चार वर्ण नहीं रह गए, अब तो बहुत सारे वर्ण आ गए, बहुत सारे लोग बहुत सारे काम करते थे। तो फंक्शनल डिफरेंशिएशन की वजह से देयर केम ऑक्यूपेशनल डिफरेंशिएशन, क्योंकि फंक्शन आपके अलग-अलग हो चुके थे तो अब आप काम भी अलग-अलग करते थे, जिसकी वजह से बहुत सारी सब कास्ट निकल के सामने आई, जिसकी वजह से बहुत सारी सब कास्ट आ गई, यानी कि जाति के अंदर भी उपजाति आ गई। अब वो उपजाति क्या थी, जैसे कि लोहार, जो लोहार हुआ करते थे, लोहे का काम करते थे, ब्लैक स्मिथ जिन्हें इंग्लिश में कहते हैं, उन्हें हम लोहार कहने लगे। जो लोग टैनर का काम करते थे उन्हें हम चमार कहने लगे। जो ऑयल प्रेशर्स थे, तेल वगैरह निकालते थे, उन्हें हम कहने लगे तेली। तो ऐसे करके बहुत सारी सब कास्ट निकल के आ गई। एक समय ऐसा आया कि जब जो राजा लोग हुआ करते थे, जो किंग थे, तो जैसे कि कोई एक स्टेट है, ठीक है, वहां का जो राजा है, अब वो राजा पुरोहितों को ज्यादा मतलब तवज्जो नहीं देता था, ज्यादा उनकी तरफ ध्यान नहीं देता था। वो कहता था हाँ ठीक है आप ब्राह्मण हो तो ठीक है, जितनी दान दक्षिणा लेनी ले लो और जाओ यहाँ से, ज्यादा हमसे ज्ञान की बातें मत करो। तो क्या हुआ, उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने और जो शूद्र होते थे उनकी भी ज्यादा पू-, मतलब पूछ नहीं होती थी, ज्यादा कोई उन्हें नहीं पूछता था, तो उन दोनों ने मिलके एक नई कास्ट निकाल ली, उनने एक नई अपनी समाज बना लिया, अपना एक जाति बना ली। तो ऐसे करके धीरे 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 बहुत सारी जाति जो है आती गई, ठीक है। अब आप जितने, आप इतने सारे ढेर सारे सरनेम देखते हो, उसमें कोई ब्राह्मण होता है, कोई शूद्र होता है, कोई वैश्य होता है, कोई क्षत्रिय, और ये जो वर्ण वाला डिस्टिंक्शन है ये तो अब हमें देखने को ही नहीं मिलता, अब तो जस्ट सरनेम होने लगे इन शॉर्ट। तो ये सभी क्या है, ये सभी सब कास्ट निकल के आई, सबने अपनी अपनी सुविधा के अनुसार, अपने अपने फंक्शंस के अनुसार अपनी अपनी जाति बना ली, ठीक है। तो ऑक्यूपेशन के बेसिस पर कास्ट सिस्टम इवॉल्व होता गया। Then last but not the least आपकी है इवोल्यूशन थ्योरी। इवोल्यूशन थ्योरी ये कहती है कि the caste system did not come into existence all of a sudden और at a particular date, it is a process of long process of social evolution. ये, ये चीज कहते हैं कि जो जाति प्रथा है, जो कास्ट सिस्टम है, वो कोई ऐसे एकदम से उभर के नहीं आया था कि हाँ भैया अब जो है अब हम जाति मानेंगे, अब ये इस जाति के होंगे, ये इस जाति के होंगे, ऐसा नहीं हुआ था। धीरे धीरे ये काम जो है चलता जा रहा था और आगे तक भी चलता गया। ये जो जाति प्रथा थी ये आगे तक भी चलती आई, लोग इसे मानते आए, जिसके कारण, जिसके कारण ये अभी तक इवॉल्व होती जा रही है।
ठीक है, अभी भी कितनी जातियां, मतलब हमारे इंटर कास्ट मैरिजेस अभी भी बहुत कम लोगों की होती है। और फिर जैसे जनरली ये चीज़ होती है, जो लोग कास्ट हायरार्की में टॉप पे होते हैं या जो ये समझते हैं कि हम ऊंची जाति के हैं, वो अपने घरों में क्या करते हैं, जो लोग नीची जाति के होते हैं या जो उनके यहाँ पे सर्वेंट्स आते हैं, जो उनके यहाँ वर्क करते हैं, उनके बर्तन निकाल के अलग से रख देते हैं। ये जनरली सबके घरों में होती है ये चीज़, जो ऐसा मानते हैं कि हम ऊंची जाति के हैं, उनके लिए क्या करते हैं, बर्तन निकाल के अलग से रख देते हैं, उन्हें अलग बर्तन में खाना दिया जाता है या पानी दिया जाता है। तो ये सिस्टम अभी भी चला आ रहा है। ठीक है, आगे क्या हुआ इस सिस्टम में ये तो हम पढ़ेंगे, लेकिन इवोल्यूशन थ्योरी ये कहती है कि देखो, एक तरफ ब्राह्मण्स थे जो अपनी हेजेमनी बनाए रखना चाहते थे, जो रूलर्स थे वो इस सिस्टम को खत्म नहीं करना चाहते थे। उन्हें लगता था कि भैया ये जो है बड़ा ही एक रिलीजन से जुड़ा हुआ है, धर्म से जुड़ा हुआ है और हमें धर्म के खिलाफ नहीं जाना चाहिए क्योंकि धर्म में हम भगवान को मानते हैं, तो जो हमारा भगवान, जो हमारा धर्म है वो हमारे भगवान से जुड़ा है, हम उनके खिलाफ नहीं जा सकते। ये उनको उन ये चीज़ें इवॉल्व होने लगी कि ये जो जातियां हैं, ये जो जातियां हैं ये भगवान ने बनाई हैं और इन्हें ही मानना चाहिए। इस तरीके से ये सिस्टम इवॉल्व होता गया, आगे बढ़ता गया और चलता गया, खत्म नहीं हो पाया। ठीक है, किसी कोई भी ये नहीं चाहता था कि हम इस सिस्टम को बदलें। ठीक है, सभी जो है कंट्रोल नहीं था, एक रिजिड कंट्रोल नहीं था। जो बदलना भी चाहते थे तो वो खुद ही बदल जाते थे। मतलब कोई रूलर है, अगर वो इस सिस्टम को बदलना चाहते थे लोग उन्हें बदल देते थे कि अरे ये हमारी जातियों में बीच में आ रहे हैं, क्योंकि हमेशा ब्राह्मण जो थे या जो टॉप हायरार्की में थे वो अपनी पोजीशन को होल्ड करके रखना चाहते थे। तो बहुत सारे ऐसे पास्ट में ऐसी बहुत सारी चीज़ें चल रही थी जिसकी वजह से ये प्रोसेस और इवॉल्व होता गया, ये सिस्टम और आगे बढ़ता गया और ये खत्म नहीं हो पाया। सो आई होप ओरिजिन की जो पांच थ्योरी थी वो आपको समझ में आ गई होंगी कि कैसे कास्ट सिस्टम इवॉल्व होता गया और आज भी वो प्रेजेंट है। देन वर्ण और कास्ट, जो अपन स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे थे कि वर्ण क्या होता है, वर्ण मतलब कलर होता है और कास्ट, इन दोनों टर्म्स में मतलब क्या है। जो मैंने आपको ट्रेडिशनल थ्योरी में कहा कि जाति जैसा शब्द कहीं यूज नहीं होता था, कास्ट जैसा वर्ड कहीं भी नहीं था, वर्ण था। तो ये वर्ण क्या होता है और ये कास्ट क्या होती है, अपन इन दोनों के बीच का डिफरेंस या डिस्टिंक्शन को समझ लेते हैं। सो वर्ण, लिटरली वर्ण means colour and originates from the word vri meaning choice of one's occupation. अगर आप लिटरली देखो तो वर्ण का मतलब होता है कलर, ठीक है, वर्ण मतलब होता है कलर, लेकिन ये जो वर्ण है ये व्री शब्द से निकल के आया है, जिसका मतलब होता है आप क्या काम करते हो, ठीक है, आप क्या वर्क करते हो, आप किस ऑक्यूपेशन में हो, वो चीज आपका वर्ण दिखाता है। तो वर्ण दो चीज दिखाता है, एक तो कलर भी दिखाता है और एक आपकी ऑक्यूपेशन को भी बताता है। तो इसीलिए ये कह सकते हैं कि वर्ण it is concern with one's colour और ऑक्यूपेशन। आपका क्या कलर है, आप किस कलर के हो, आप गोरे हो, काले हो, आप जो है जो भी जितने प्रकार के भी कलर होते हैं, आप किस कलर के और आप क्या काम करते हो, इसके बेसिस पे या इसे वर्ण कहा जाता था। बल्कि कास्ट क्या है? कास्ट या जाति originated from the root word जन। कास्ट जन शब्द से निकल के आया है, जिसका मतलब होता है टेकिंग बर्थ। ठीक है, बोलते हैं ना जन्म लेना, उसी जन से, उसी, उसी वर्ड से कास्ट निकल के आया है या जाति निकल के आई है। Thus caste is concerned with birth, इसीलिए जो जाति होती है वो आपके जन्म पर आधारित होती है। आपने जहाँ पे जन्म लिया है, आपने जिस कास्ट के अंदर जन्म लिया है, आप भी उसी कास्ट के हो जाते हो। यानी कि जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था, जो आपके पेरेंट्स की कास्ट होगी आपकी कास्ट भी वही हो जाएगी। It is ascribe. तो कास्ट किससे रिलेटेड हो गया? बर्थ से। और वर्ण क्या है? आपका कलर या आपकी ऑक्यूपेशन। नाउ वर्ण ओनली फोर इन नंबर। अब जो वर्ण होते हैं वो तो केवल चार होते हैं। कौन से होते हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। Large in number also have sub caste, लेकिन जो कास्ट होती है वो बहुत ज़्यादा लार्ज इन नंबर है, उसमें बहुत सारी कास्ट होती हैं और वो उसके अंदर सब कास्ट भी होती है, जो अभी अपन ने ऑक्यूपेशन थ्योरी के अंदर पढ़ी। ठीक है, आपकी जाति भी है, फिर आपकी उपजाति भी होती है, तो ये लार्ज होती है नंबर में। It is an all India phenomena while presence of regional variation mostly based on linguistic differences. अब जो वर्ण प्रथा थी, जो ट्रेडिशनल थ्योरी में अपन ने पढ़ी, जो वर्ण प्रथा थी वो पूरे भारत में एग्जिस्ट करती थी, वो ऑल इंडिया फेनोमेना था। पूरे इंडिया में यही एक सिस्टम चलता था कि अगर आप ज्ञान देते हो तो आप ब्राह्मण हो गए, अगर आप रूल करते हो तो आप क्षत्रिय हो गए। पूरे पूरे इंडिया में यही चीज चलती थी। लेकिन जो कास्ट है उसमें रीजनल वेरिएशंस होती हैं, यानी कि अलग अलग रीजन्स में, अलग अलग रीजन्स में, अलग अलग क्षेत्र में किसी एक जाति को बहुत महान माना जाता है और किसी एक जाति को जो है बहुत कम माना जाता है। जैसे अगर इन जनरल अगर हम देखें तो जो ब्राह्मण जाति है उसको हम बहुत ही टॉप पे मानते हैं और जो शूद्र होते हैं या जो सर्व करते हैं लोगों को, हम उन्हें बहुत ही लोअर स्ट्रेटा में रखते हैं, ठीक है, या हम उनको लोअर कास्ट का मानते हैं। ये हमारी सोसाइटी में होता है। लेकिन अलग अलग सोसाइटी में, अलग अलग सोसाइटी में, अलग अलग रीजन में किसी एक कास्ट को टॉप पे रखा जाता है, किसी एक कास्ट को लोअर पे रखा जाता है। यानी कि आप फिक्स नहीं कर सकते हो कि यही हमेशा टॉप पर होंगे, यानी कि इसमें रीजनल वेरिएशंस होते हैं या आपकी लैंग्वेज डिफरेंसेस पे, आपके धर्म के आधार पर डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। जाति जो हो सकती है वो डिफरेंट हो सकती है। Then flexible mobility based on talent and knowledge. जो जाति, जो वर्ण होता है वो उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती है। फ्लेक्सिबिलिटी कैसे होती है? यानी कि आप किस वर्ण के हो या आप चेंज कर सकते हो। जस्ट सपोज आज आप लोगों को ज्ञान देते हो, आप टीचिंग करते हो, आप एक इंटेलेक्चुअल हो, तो आप ब्राह्मण हो। कल को आपका मन बन जाता है कि यार मुझे रूल करना है, मैं रूल करना चाहता हूँ, मैं युद्ध लड़ना चाहता हूँ, तो आप क्षत्रिय हो जाओगे। यानी कि आप अपने वर्ण को बदल सकते हो। और ये पहले की बात चल रही है, ऐसा पहले हो सकता था, लेकिन आज जाति, जाति प्रथा चलती है, कास्ट सिस्टम चलता है, जहां पर रिजिड प्रिंसिपल्स हैं, आप अपनी जाति को नहीं बदल सकते।
जैसे सपोज मैं ब्राह्मण जाति की हूँ तो मैं ऐसा सोचूं कि यार मुझे ब्राह्मण नहीं रहना है, मैं तो शूद्र में आना चाहती हूँ, तो क्या ऐसा हो सकता है, क्या ऐसा पॉसिबल है? मेरे कहने से नहीं होगा, क्योंकि समाज मुझे रिकॉग्नाइज ही नहीं करेगा। वो तो यही कहेगा कि नहीं आप ब्राह्मण जाति के हो तो आप ब्राह्मण में ही रहोगे। ओके, सो यानी कि जो कास्ट होती है वो रिजिड होती है, आप अपनी जाति को बदल नहीं सकते। वो जन्म से ही आपको दे दी जाती कि आप इस जाति के हो, आप इस रैंक पर हो, आपका ये स्टेटस है और आप इसे बदल नहीं सकते। ओके, ये क्लियर है नाउ? तो ये डिफरेंस होता है वर्ण और कास्ट के बीच में कि आप किस वर्ण के हो या फिर आप किस कास्ट के हो। लेकिन आज के टाइम में क्या प्रिवेलेंट है या आज के टाइम में क्या चलता है? आज के टाइम में caste system ही चलता है। Now caste system outside India. अब ये तो हमने समझा कि भारत में कैसा caste system है और कैसा ये एक जो पूरा सिस्टम है पहले से लेके आज तक किस प्रकार से चला आ रहा है। लेकिन क्या ये जाति प्रथा केवल केवल भारत में है या ये भारत के बाहर भी है? ये चीज जानना बहुत इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि हम हमेशा भारत के अंदर तो जानते हैं कि यार हमारे यहाँ बहुत कास्ट इनइक्वालिटीज है, हमारे यहाँ caste system जो है रन करता है, लेकिन क्या ये सिस्टम भारत के बाहर भी है, ये अपन जान लेते हैं। The caste system is found in other countries like Nepal, Pakistan, Sri Lanka, Indonesia, China, Korea, Yemen, Africa and Europe as well. यानी कि आप देख रहे हो कितनी सारी कंट्रीज हैं जहां पर caste system प्रिवेल करता है। यानी कि ऐसा नहीं है केवल भारत के अंदर ही जाति प्रथा चलती हो या यहाँ पर ही केवल जातियां हैं, बाकी अदर कंट्रीज में भी। और ऐसा नहीं कि सिर्फ मैंने जितनी मेंशन करी उन्हीं में, बहुत सी ऐसी कंट्रीज हैं जहां पर caste system चलता है। But what distinguishes Indian caste system from the rest is the core theme of purity and pollution. लेकिन भारत के caste system में, इंडियन caste system में और बाकी अदर कंट्रीज के caste system में क्या डिफरेंस है, तो वो है core theme of purity and pollution. यानी कि आप कितने ज्यादा जो है प्योर हो, कितने पवित्र हो, आप कितने अपवित्र हो, आप कितने स्वच्छ हो, आप कितने मलिन हो, इन बेसिस पर, इन बेसिस के ऊपर इंडिया का caste system और बाकी अदर कंट्रीज का caste system डिफर करता है। भारत में किसके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाता है? प्योरिटी एंड पॉल्यूशन के ऊपर। आप कितने ज्यादा प्योर हो या पॉल्यूटेड हो, इस चीज को ध्यान में रखते हुए caste system भारत के अंदर प्रिवेल किया और आगे बढ़ता गया, इवॉल्व होता गया। अब ऐसी कौन सी कास्ट हैं जो बाहर भी पाई जाती हैं? तो जैसे कि यमन।
यमन में एक अल अखदम कास्ट है, ठीक है, एक अल अखदम कास्ट है जो कि हेरिडिटरी कास्ट है, पेरिनियल मैनुअल वर्कर्स। ये लोग मैनुअल वर्कर्स हैं, हाथ से जो है काम करते हैं और मतलब ये बहुत सालों से ऐसे चले आ रहे हैं, काम करते आ रहे हैं और ये हेरिडिटरी कास्ट है, यानी कि ये काम करते हैं, इनके बच्चे भी वही काम करते हैं, फिर इनके बच्चों के बच्चे भी वही काम करते हैं, हेरिडिटरी है, चला आ रहा है। तो ये जो है ये यमन की कास्ट है, कौन सी? अल अखदम। जापान में बुराक्यूमिन एक कास्ट है। ब्यूराक्यूमिन जो कास्ट है वो है outcaste community in feudal area impure. इन्हें इम्प्योर माना जाता है, अस्वच्छ माना जाता है या अपवित्र माना जाता है। और ये जो है मतलब जापान के फ्यूडल एरियाज में से जो है आउटकास्ट कम्युनिटी है, इनको अपने समुदाय से या अपने समाज के अंदर से बाहर रखा जाता है या जहाँ पर ये लोग रहते हैं वहाँ पर कोई और नहीं जाता है, ठीक है। तो यानी कि बाकी अदर कंट्रीज के अंदर भी कास्ट सिस्टम प्रिवेल करता है। नाउ एनालाइजिंग कास्ट सिस्टम, अब कास्ट सिस्टम को थोड़ा सा एनालाइज करें अगर हम, तो हम देखते हैं कि caste as a cultural phenomena, that is as a matter of ideology और value system, is found only in India. अगर आप कल्चरल फिनोमेना देखो, संस्कृति से रिलेट करके देखो, परंपरा, ट्रेडिशन और जो पहले से जो जितनी भी प्रथाएं चली आ रही हैं, रूढ़िवादी जो भी चीज़ें हैं, अगर आप उनके बेसिस पर देखो तो कास्ट एक कल्चरल फिनोमेना है जो केवल इंडिया में पाया जाता है, जो केवल इंडिया में पाया जाता है। लेकिन जब हम उसको स्ट्रक्चर में देखते हैं, जब हम उसको सोसाइटी के स्ट्रक्चर के अंदर देखते हैं, तो हम देखते हैं कि हर एक समाज के अंदर कास्ट सिस्टम होता ही है, ठीक है, हर एक समाज के अंदर कास्ट सिस्टम होता ही है। Caste based differences are practised in other religions too. बाकी और भी ऐसे बहुत से रिलीजन्स हैं जिनके अंदर कास्ट सिस्टम है। ऐसा नहीं कि भारत में केवल हिंदू धर्म के अंदर ही ये वाला कास्ट सिस्टम है, मुस्लिम्स में देखो, क्रिश्चियंस में देखो, हर एक रिलीजन के अंदर, जैसे अशरफ करके जो है एक कास्ट होती है जो मुस्लिम कम्युनिटी में पाई जाती है। I am not very much, मतलब मुझे उस चीज़ के बारे में ज़्यादा इतना नहीं पता है, लेकिन हर एक रिलीजन के अंदर कास्ट बेस्ड डिफरेंसेस होते हैं या पाए जाते हैं। आई होप आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। सो, आगे क्या कर सकते हैं, अब इतनी सारी चीज़ें हैं, हमेशा से चला आ रहा है, ट्रेडिशनल थ्योरी से हम देख रहे हैं कैसे ओरिजिन हुआ, कास्ट होता क्या है, फिर उसके बाद में कास्ट और वर्ण के बीच का क्या डिफरेंस है और कैसे ये कास्ट सिस्टम केवल इंडिया में नहीं बल्कि बाहर भी है और इंडिया के अंदर जितने भी रिलीजन्स हैं या पूरे वर्ल्ड में जितने रिलीजन्स हैं उनके अंदर भी पाया जाता है। यानी कि कास्ट सिस्टम प्रिवेल शुरू से लेके अब तक कर रहा है, लेकिन आगे क्या हो सकता है? So undergoing changes due to progress in education, technology, modernization and changes in general social outlook is still a long way to go.
अब देखो हम मॉडर्न टाइम्स में आ चुके हैं, हम मॉडर्न सोसाइटी के अंदर आ चुके हैं। इस टाइम पीरियड में, इस टाइम में हमारे यहाँ एजुकेशन में प्रोग्रेस हुई, हम सभी बहुत शिक्षित हुए, हमारे पास में बहुत ज़्यादा नॉलेज प्रोवाइड हुआ, हमने चीज़ों को जाना, यूनिवर्सलिस्टिक वैल्यूज़ हमने गेन करी। हम किसी पर्टिकुलर रिलीजन या किसी पर्टिकुलर ट्राइब या किसी पर्टिकुलर क्लेन कल्चर के बारे में नहीं पढ़ते हैं, बल्कि हम पूरे यूनिवर्स को स्टडी करते हैं, हम नॉलेज गेन करते हैं। हर एक अब जो है मतलब हर एक इंडिविजुअल आज के टाइम में एजुकेट हो रहा है, हम प्रोग्रेस कर रहे हैं, हम डेवलप हो रहे हैं, टेक्नोलॉजी आ चुकी है, हम मॉडर्नाइज हो चुके हैं, हमारे जो एक सोसाइटी को लेके आउटलुक था वो बदल चुका है। पहले के लोग केवल खेती किसानी करते थे, उसे ही बेचते थे, फिर वो ही कमाते थे, उसे ही खाते थे, बच्चों की शादी करते थे, जीवन खत्म, यही जीवन होता था पहले का। लेकिन आज के टाइम में लाइफ कितनी चेंज हो चुकी, कितना मतलब आप खुद देखिए आपकी लाइफ में कितनी सारी चीज़ें हैं, आप पढ़ भी रहे हैं, फिर आप घूमते फिरते भी, आप अपनी फैमिली को भी देखते हैं, आप अपने जो है जो भी आपके रिलेटिव्स हैं उन्हें भी ध्यान में रखते हैं, आप मॉडर्नाइज हो चुके हैं, आप टेक्नोलॉजी देख रहे हैं, मोबाइल फोन्स आ चुके हैं, लोग ज़्यादा से ज़्यादा हर एक चीज़ के बारे में जान रहे हैं। सबसे मेन चीज़ एजुकेशन, लोग एजुकेट होते जा रहे हैं, इंटर कास्ट मैरिजेस हो रही हैं, भले कम है लेकिन हो रही हैं, यानी कि कहीं ना कहीं बहुत सी चीज़ें हम चेंज कर चुके हैं। अब हम जितना ज़्यादा, जैसे पहले के समय में तो ये होता था कि अगर कोई नीची जाति का है तो वो ऊंची जाति के घर के सामने से भी नहीं निकलेगा, वो जहाँ बड़े लोग रहते हैं, जहाँ बड़ी जाति के लोग रहते हैं, ऊंची जाति के लोग रहते हैं, वहाँ तो नीचे लोग आ भी नहीं सकते, मतलब वो अपनी नज़र भी नहीं डाल सकते। लेकिन आज सब एक साथ में काम करते हैं, एक ही ऑफिस होता है, कितने लोग काम करते हैं, हर एक जाति के होते हैं। आप जिस क्लास में पढ़ते हैं या आप जहां भी इंस्टीट्यूट में भी पढ़ते हैं तो कितने सारे लोग हैं आपके आसपास में, हर एक कास्ट। और अब अब जाति ऐसी नहीं होती कि कौन ब्राह्मण है, कौन जो है नीची जाति का है, कौन ऊंची जाति। अब क्या हो गया, जनरल कैटेगरीज आ चुकी हैं, general category, OBC category, SC category, ST category, government policies लेके आ रही है उनके डेवलपमेंट के लिए। और एक और बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़, अब तो हम इंडिया में नो कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं अगर हम चाहते हैं कि हमें हमारी कास्ट भी हमें नहीं रखनी, हमें किसी भी कास्ट का नहीं होना, हमें कोई भी कास्ट का नहीं रहना, हम जस्ट एक इंडिविजुअल रहना चाहते हैं, हम पर्सन रहना चाहते हैं ना, हम ह्यूमन है, हम अपने अंदर इंसानियत रखेंगे, हमें कोई कास्ट नहीं चाहिए, तो आप नो कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं। अभी इसमें और ज़्यादा इवोल्यूशन हो रहा है और हम इस चीज़ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और ज़्यादा प्रोग्रेस हो रहा है, यानी कि सोसाइटी में और इंडिया में भी। इंडिया में क्योंकि कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा रिजिड है, अब जो नीचे जाति के लोग होते थे पहले उन्हें पूछा नहीं जाता था, उन्हें बिल्कुल मतलब ऐसे इम्प्योर माना जाता था, लेकिन आज उनके लिए प्लान्स हैं, पॉलिसीज हैं, स्कॉलरशिप हैं, उन्हें एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं।
यानी कि बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। हमारा जो सोशल आउटलुक है चीज़ों को लेके या कास्ट को लेके, अब वो बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है। और आने वाले समय में, आने वाले समय में ऐसा होगा कि जाति को लोग ज़्यादातर मान्यता नहीं देंगे कि आप किस जाति के हो, कि आप इंसान हो, that is more important for us. और मेरा भी मानना यही है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंसानियत पर फोकस करना है, ना कि कौन किस जाति से बिलोंग करता है। ठीक है, ये एक तरीके का फंक्शनल डिफरेंशिएशन था जो पहले के टाइम में एग्जिस्ट करता था, जब लोग ज़्यादा एजुकेटेड नहीं थे, जब हम ज़्यादा एडवांस्ड नहीं थे। लेकिन अब हम एडवांस्ड भी हैं, टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड भी हैं, एजुकेटेड भी हैं। तो ये जो एक सिस्टम हमारे यहाँ प्रिवेल करता है, इसे हमें ख़त्म करना है। ठीक है, हमको इस सिस्टम को ख़त्म करना है। अभी बहुत लॉन्ग जर्नी है, still a long way to go, अभी हमें बहुत आगे जाना है, बहुत सी चीज़ों को बदलना है। और बदलाव की शुरुआत कहाँ से होती है? अपने आप से। जब आप अपने आउटलुक को चेंज करेंगे, जब आप अपने नज़रिए को बदलेंगे, तभी आप समाज में चेंज लेके आ सकते हैं। सो आई होप मेरे आज का जो ये इंटरेस्टिंग सा टॉपिक मैं आपके लिए लेके आई थी, ये आपको समझ में आया होगा कि क्या होती है कास्ट, कहाँ से ये सिस्टम स्टार्ट हुआ, कैसे प्रिवेल हुआ, बाहर की कंट्रीज में भी कास्ट सिस्टम है या नहीं है, और आगे हमें और आपको मिलके क्या काम करना है। So I hope everything is clear to you. A very big thank you for all to listening, for listening me. Okay, so मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पर मैं आपके लिए और भी इंटरेस्टिंग से टर्म्स लेके आने वाली हूं that are most important in sociology. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. And Magnet Brains, Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो आपको Kindergarten to 12th क्लास तक के सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के सारे वीडियोस प्रोवाइड कराता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि 100% ऑनलाइन एजुकेशन। और इतना एजुकेशन कि आपको जो चाहिए, जो भी पढ़ना है, आप Magnet Brains पर पढ़ सकते हैं। So stay tuned with Magnet Brains. Thank you very much.